So the question we have is D and E are points on sides CA and CB respectively of a triangle ABC right angled at C. यानी कि हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है कुछ इस तरह से, जिसमें C पर वो 90 डिग्री है, ये चीज़ हमें पता है। नेक्स्ट A और B उसकी बाकी दो साइड्स होंगी। इसके बाद ये कहा गया है कि सी ए और सी बी पर, यानी कि सी ए ये हो गया और सी बी हमारा ये हो गया, इन दोनों साइड्स पर दो पॉइंट्स हैं। कौन कौन से वो पॉइंट्स हैं? इस पर तो हमारा डी है एंड यहाँ हमारा है ई। ये दो पॉइंट्स हैं। अब ये दो पॉइंट्स हैं तो प्रूफ हमें क्या करना है कि ए ई स्क्वायर, पहले तो ए से ई हम ऐड कर देते हैं, जोड़ देते हैं यहाँ पर, ये हो गया हमारा ए ई। सो हमें ये प्रूफ करना है कि A E square plus B D square, so B D भी हम जोड़ देते हैं, ये हो गया हमारा बी डी इक्वल है यहाँ पर A B square that is ये वाली side plus D E square, D E हमारी ये वाली साइड हो जाएगी। तो इस तरह, इस तरह का हमारे पास एक स्ट्रक्चर आएगा यहाँ पर। अब हम इसे कैसे इक्वल प्रूव करें, लाइक अगर आप ए ई देखें तो वो इस वाले ट्रायंगल का पार्ट है, दिस ट्रायंगल। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर बी डी देखें तो वो इस वाले ट्रायंगल का पार्ट है। तो ये आपको इक्वल प्रूव करना है इस वाले ट्रायंगल के हाइपोटेन्यूज के प्लस ये पूरा जो बड़े वाला ट्रायंगल है दैट इज दिस, इस वाले ट्रायंगल के हाइपोटेन्यूज के स्क्वायर के। सो ये आप किस टाइप से करेंगे, स्टार्ट करते हैं। इसमें हम, हमें पता है कि सारे राइट एंगल Triangles ही फॉर्म हो रहे हैं एक तरह से, जिनका यहाँ 90 डिग्री होगा। तो पाइथागोरस थ्योरम का यूज़ करके पहले तो हम ये लिख सकते हैं कि जो ए सी का स्क्वायर होगा, फर्स्ट हम लिख देंगे ए सी का जो स्क्वायर होगा वो प्लस, क्योंकि ए सी एक साइड है, ये वाली साइड बड़े ट्रायंगल में, प्लस सी ई का जो स्क्वायर होगा वो इक्वल होगा ए ई स्क्वायर के। ये चीज़ हमारे पास फर्स्ट आ गई। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम कह सकते हैं कि बी सी का जो स्क्वायर होगा प्लस सी डी का जो स्क्वायर होगा वो इक्वल आना चाहिए बी डी के स्क्वायर के। लेकिन ये किस किस ट्रायंगल की अगर हम बात कर रहे हैं, पहले अगर हम देखें तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं ट्रायंगल फर्स्ट वाला जो ट्रायंगल है हमारा, यहाँ से हम क्लियरली देख सकते हैं ए सी ई, यानी कि एक तरह से ट्रायंगल ए सी ई में ऐसा हो रहा है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं ट्रायंगल डी सी बी में। तो इन दोनों Triangles में कुछ इस तरह से पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई होगी। नेक्स्ट अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दें तो क्या होगा, जब ये दोनों इक्वेशंस ऐड हो जाएंगे तो हमारे पास आएगा A C square plus C E square plus B C square plus C D square, ये इक्वल होना चाहिए A E square plus B D square के।
तो ये चीज़ हमारे पास आ गई। इसे मार्क कर लेते हैं कि हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी, ये सेकंड इक्वेशन थी, ये हमारी एक थर्ड इक्वेशन हमने यहाँ से फॉर्म कर ली जब हमने फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को एड अप कर दिया। आप ये पूरा लिखेंगे। Next triangle C D E देखते हैं। ये छोटे वाला ट्रायंगल जो है हमारा, ये इस ट्रायंगल में अगर हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करें तो क्या होगा, तो इसी तरह से आएगा। लाइक हम यहाँ से लिख पाएंगे डी ई का square equal C D square plus C E square के यहाँ से आएगा। नेक्स्ट ये हमने किस ट्रायंगल में देखा, इस ट्रायंगल को भी लिख लेते हैं, ट्रायंगल डी सी ई में। नेक्स्ट नेक्स्ट अगर हम ट्रायंगल देखें तो बड़े वाले ट्रायंगल में जो होगा वो होगा A B square equal A C square plus C B square. ये किस वाले ट्रायंगल में होगा, ट्रायंगल ए बी सी में। नेक्स्ट तो ये दो इक्वेशंस हमने यहाँ से फॉर्म कर ली और इन दोनों इक्वेशंस को अगर हम देखें तो यहाँ से हम जो वैल्यूज़ हैं, लाइक यहाँ पर C D square plus C E square, that is यहाँ पर अगर देखें C D square plus C E square को हम क्या लिख सकते हैं, डी ई स्क्वायर, तो हम वही लिख देंगे। फर्स्ट तो हमने लिख दिया D E square plus, next हम B C square plus A C square को क्या लिख सकते हैं, ए बी स्क्वायर, तो इसे भी हम लिख देंगे ए बी स्क्वायर। ये इक्वल आना चाहिए किसके, A E square plus B D square के, और यही चीज़ हमें यहाँ पर प्रूफ करनी थी।